फ्रेंड्स, मैं Abhishek स्वागत करता हूं आपका इस चैनल Technical Blog में। अगर आप इंडिया के किसी भी स्टेट से हैं, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पर हर प्रकार की अपडेट आपको उपलब्ध कराई जाती है। तो एक नोटिस वायरल हो रहा है जो jal nigam का है, तो यहाँ पर मैं आपको उसके बारे में कुछ बताना चाहता हूँ और ये वीडियो आप पूरा देखिएगा, तभी वो नोटिस आपको पूरी तरीके से समझ में आएगा आखिर वो वो है क्या चीज़ और किस लिए जारी हुआ है। और ये jal nigam का नोटिस है जेई की vacancy के बारे में, तो इसके बारे में मैं पूरा बताने वाला हूँ। एक नोटिस क्या पेपर में दिया हुआ था, हिंदुस्तान के पेपर में आप लोगों ने जनवरी, लगभग जनवरी में, ठंडी के समय में दिया हुआ था, जनवरी या फरवरी में दिया था कि jal nigam में एई और जेई की भर्तियाँ जल्द। तो पहले मैं इस पर बात करूँगा, उसके बाद फिर मैं उस नोटिस पे बात करूँगा क्योंकि ये उसी से रिलेटेड है। तो यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ। तो उस समय दिया हुआ था कि जो है 40 आपकी एई की और 516 जेई की vacancy के बारे में दिया हुआ था, जो कहा था 516 जेई के पदों पर भर्ती के लिए शासन से अनुमति लेने की तैयारी और 40 एई के पदों के लिए। तो यहाँ पर पूरी न्यूज़ क्या थी कि jal nigam में लोगों को पेयजल व सीवरेज को बेहतर बनाने के लिए सहायक व अवर अभियंताओं के खाली पदों पर जल्द भर्तियाँ शुरू करने जा रहा है। सहायक अभियंता के 40 पदों पर भर्ती की अनुमति शासन से ली गई है। अवर अभियंता के 516 खाली पदों पर जल्द ही अनुमति मांगने की तैयारी है। तो ये पूरी न्यूज़ थी, मैं पूरा पढ़ के नहीं सुनाऊंगा, नहीं आप कहेंगे वीडियो को ज़्यादा लंबी कर रहे हैं, तो इसलिए ये सारी जानकारी यहाँ पर उस समय दी गई थी। तो इसलिए मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि उस ये नोटिस उससे उससे मतलब क्या है। तो देखिए ये नोटिस ये वाला है, लगभग सभी के पास ये नोटिस गया होगा किसी न किसी माध्यम से, व्हाट्सएप से चाहे किसी भी प्रकार से। तो ये पूरा नोटिस के बारे में मैं बताऊंगा, आपको पढ़ के सुनाऊंगा और इसमें इसका मतलब क्या है ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो प्रेषक सुधा शुक्ला, सचिव शासन उत्तर प्रदेश शासन, यानी यहाँ पर लिखा गया है किसको, सेवा में प्रबंधक निदेशक उत्तर प्रदेश jal nigam Lucknow को। किसने लिखा है, विशेष सचिव उत्तर प्रदेश शासन ने लिखा हुआ है। और ये नोटिस आप देख सकते हैं, ये 10 अगस्त 2020 का नोटिस है। 10 अगस्त बीस को, 10 अगस्त 2020 को ये नोटिस भेजा गया है। तो यहाँ पर नोटिस क्या है, नगर विकास अनुभाग थर्ड उत्तर प्रदेश jal nigam में रिक्त नैतिक के लिपिक अवर अभियंता, अवर अभियंता, उसके बाद सहायक अभियंता तथा सहायक सिविल के पदों पर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, लोक सेवा आयोग के माध्यम से भर्ती कराए जाने की अनुमति के संबंध में। तो यहाँ आप देख रहे हैं जो मैंने उस उसमें vacancy के बारे में बताई 40 से की, वहाँ पर इसका जिक्र है, लेकिन यहाँ पर पोस्ट कुछ ऐसा दिया नहीं हुआ है। ये नोटिस बिल्कुल सही है, ये कोई भी प्रकार से फेक नहीं है। ये jal nigam को जा मतलब jal nigam को ये निर्देश दिया गया है, मतलब उनको ये पत्र लिखकर, ये जो सचिव हैं वो उन्होंने पत्र लिखकर jal nigam को ये दिया है। और यहाँ पर लिखा गया है कि इसमें अवर अभियंता यानी एई और जेई की जो vacancy जो मैंने अभी इसके पहले इमेज दिखाई थी जो उसी से रिलेटेड है, यानी लगभग इतनी ही vacancy के बारे में वहाँ पर चर्चा की गई थी। यहाँ पर वही दोनों vacancy की चर्चा की गई है, यानी एई और जेई की vacancy की चर्चा दोनों की यहाँ की गई है। और यहाँ पे कहा गया है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी यूपी ट्रिपल एस सी और यूपीपीएससी के माध्यम से vacancy कराने के लिए एई और जेई की vacancy, मुझे लगता है जेई की vacancy UP triple S C करवाएगा और एई की vacancy जो है आपकी वो यूपीपीएससी यानी उत्तर प्रदेश राज्य लोक सेवा आयोग करवाने वाला है। और आगे यहाँ पर उन्होंने लिखा, महोदय कृपया उपर्युक्त विषयक मुख्य अभियंता उत्तर प्रदेश jal nigam Lucknow के पत्र संख्या तीन सौ उनतीस, उसके बाद ये पूरा पत्रांक जो नंबर वगैरह है उन्होंने लिखा हुआ है। उसके बाद दिनांक 10 जुलाई 2020 के संदर्भ में ग्रहण करने का कष्ट करें। इस संबंध में मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है कि कृपया निम्नलिखित बिंदु पर सूचना अद्यतन स्थिति शासन को उपलब्ध कराए कराने का कष्ट करें ताकि प्रकरण में अग्रेतर कार्रवाई की जा सके। ये विभाग को नोटिस दिया गया है वहाँ पर। और jal nigam में कुल कितने पद सृजित हैं, उनके विरुद्ध कितने कर्मचारी कार्यरत हैं, इनके भत्तों तथा वर्तमान में कितने व्यवहार आ रहा है। यहाँ पर उन्होंने जानकारी मांगी है कि आखिर कितनी vacancy खाली है और कितने लोगों मतलब कितने लोग इस समय काम कर रहे हैं और कितना इनका वेतन है और कितना भार आ रहा है विभाग के ऊपर। यहाँ पर ये पूरी जानकारी मांगी गई है। और उसके बाद रिक्त पदों को भरे जाने की स्थिति में भविष्य में वेतन भत्तों के व्यवहार में कितनी वृद्धि होगी, मतलब आगे कितना इनका वेतन बढ़ेगा, इन सब चीज़ों के बारे में ब्यौरा मांगा गया है। उसके बाद jal nigam वर्तमान में कौन सी कार्य संपादित किए जा रहे हैं तथा विभिन्न स्रोतों से अनुमानित आय क्या है, क्या वर्तमान आय से jal nigam वेतन आदि पर वृद्धि पर व्यवहार उठाने में सक्षम है अथवा नहीं। उक्त के अतिरिक्त यह भी अनुरोध है कृपया दो निदेशालयों नगरीय जल आपूर्ति एवं ठोस अपशिष्ट यानी जो है सीवेज वाला department है और जो वाटर सप्लाई जो करता है वो department, ग्रामीण जल पूर्ति या नमामि गंगे निदेशालय जो नमामि गंगे एक department बना है, और पीएचई department जो पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग department बना, ये उसके लिए मतलब कहा है। और नमामि ये नया डिपार्ट अभी बना नहीं है, ये department शायद बनने वाला है। और यहाँ पर जो चर्चा की है ग्रामीण जो गांव में jal nigam जो जल की पूर्ति कराई जाती है। उसके बाद नेक्स्ट जो है नमामि गंगे जो नई जो नया विभाग बना है उसके बारे में दिया गया है कि यहाँ पर इन दोनों विभागों में गठन का प्रस्ताव तथा दूसरे तरफ विषयांकित पदों के भरे जाने संबंधी प्रस्ताव के औचित्य आधार से भी शासन को अवगत कराने का कष्ट करे। तो यहाँ पर ये पूरा नोटिस है और नोटिस बिल्कुल सही है। और vacancy मुझे लगता है कि इलेक्शन नज़दीक है और vacancy इसी साल आएगी, सितंबर अक्टूबर तक ये vacancy इसका विज्ञापन आ जाएगा। अक्टूबर अक्टूबर से आपका फार्म ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएगा। vacancy जो मैंने पिछले आपको इसलिए पेपर में दिखा दिया, जो vacancy दिखाई है लगभग उतनी ही vacancy आएगी, 500 कुछ वो है, उसके बाद 40 vacancy ये है। और जो आठ सौ तिरपन पद रद्द हो गया था उसका तो अभी मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, उसका मुझे नहीं लगता है, लेकिन इतनी vacancy आएगी। ये वीडियो बताने के लिए, ये चीज़ बताने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया था। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। Okay, thank you.